अब हमारा next lecture है number functions के उपर जहां पर हम कुछ functions को use करने वाले subtract, divide, multiply, percentage, rounding numbers and even on इन मेंसे जाद तर आप usage जो करने वाले हो basically आप number one जो है ये लेक्शन वो use करोगे ये जो usage के काफी कम है लेकिन फिर भी मैं तीनों चीज आपको समझाओगा तो उसके लिए हमारे power BI पर ही add, subtract and divide तो यहां पर हमारे पास सखर कोई sales का value होगा तो हमारे बहारे होगा थो sales का value यहां पर नहीं है तो हम यहांigon का करते हैं कि इसको close करके हम दूसरा table ले लेते हैं च्रीक है तो मैं यहां पर कोई मैंने अलग से एक format create नहीं किया है यहां पर हम order breakdown पर आते हैं देखते कि सेल्स का data किसे में इसमें इसको transform भी ले लेते हैं ठीक है तो यहां पर आप देखो कि यहां पर sales discount यह सारे कि सारे आगे और इसको क्या करना है इसको क्या करना है यहां पर आप देखो स्टेंडराइस अगर मुझे इन सारे वाल्यूस में पांच-पांच वाल्यू आड करना तो इसको पर में क्या करूंगा अगर मैं यहां पर पांच से मल्टिप्लाइ करना चाहता हूं तो आप देखो एक नया कॉलम और क्रियेट होगा और वो धाइसो हो जाएगा कि अगर भाहि मुझे सब्ट्राक करना है तो मैं सब्ट्राक करूंगा तो मैं सब्ट्राक करना हो सारी के सारी वाल्यू से जाएगा इक नया कॉलम और बढ़ बन गया multiply और subtract आसानी से कर सकते हूं